कि इतने लोगों की बैठक में एक नेता को जो मुख्यमंत्री है उसको उसी सभा के एक नेता ने कहा इसको गोली मारिये नरंद्र मोदी जी जैसा चौकिदार इनके सारे भृष्टाचार की जितने दर्वाजे हैं सब बंद कर दिये हैं देखिए बटना की बैठक पंचर हो गई है अरविंद केजरिवाल को जो भासा बोला है शिवानन तिवारेजी ने कि अरविंद को किसी ने नोटिस तक नहीं किया अरविंद ताना साई दिखा रहा था और वो जाता है तो जाने दिजिए यहां तक बोल दिया गोली मारिए अब आप सोचिए कि इतने लोगों की बैठक में एक नेता को जो मुख्यमंत्री है उसको उसी सभा के एक नेता ने कहा इसको गोली मारिए इसको भटाईए यहां से तो आप इससे असमुद समझ सकते हैं कि इनका अपना अपना इजंडा है इनका अपना अपना अजंडा है इनका एजेंडा गरीबों को युवाओं को महिलाओं को जिताना नहीं है इनका एजेंडा अपनी अपनी गोटी सेट करनी है नरंद्र मोदी जी जैसा चौकिदार इनके सारे भृष्टाचार की जतने दर्वाजे हैं सब बंद कर दिये है अब ये लोग सिर्फ इस से परिशान की सारे देश का भला क्यों हो रहा है सारा पैसा सबसीडी का हुई हो तो लोगों के एकाउंट में कैसे चला जा रहा है गरीब मजबूत कैसे हो रहे हैं तो जब इस आधार पे आप मोदी जी का विरोध करेंगे तो मैं नहीं समझता हूँ देश का कोई विक्ति आपो जी आप मायावती जी का जो भी इस्टेंड है मैं समझता हूँ वो अपने पाटी के रीत नीत पे खड़ी है लेकिन जो लोग वहां गये हैं वो अब किसी का अपनी आइडियोलोजी नहीं रह गया है सब अपनी आइडियोलोजी मिटा करके अपने भरष्टाचार और परिवारवाद को जिताने में लगी उनका बस चलता तो उनईस में भी नहीं बनने देते यह देश लोक तंत्र से चलता है और इस देश के लोगों ने मनरेंद्र मोदी को अपने दिल में बसाया है मैं यही प्रार्थना करना चाहता हूं कि देश का हर नागरिक जागे और विचार करे समिक्षा करे कि यह जो बीस पचीस लोग आपस में मिल रहे हैं इन लोगों को भी तो सत्ता मिली थी क्या किया क्या चलाया क्या दिया कुछ नहीं आज मोदी जी ने दिया अब इनको लगता है भविस्य हमारा अंधिकार में है क्योंकि मोदी और बीजे पी एंडी अच्छा कारे कर रही है तो उसका को कोई इलाज जनता के पास नहीं